हेलो आईज, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम अपने Realme के किसी भी फॉन्स के अंदर जो पिक्सल फॉन होता है, जी हाँ जो कि Google का फॉन होता है, पिक्सल उसके थेम्स को अपने फॉन के अंदर हम किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं, और जैसा कि दोस् आज की वीडियो में आपको यही सब बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप इससे अपने फॉन के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं, और किस तरह से आप इसको पर्मनेंटली सेव भी कर सकते हैं अपने पास, चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं तो जैसा कि दोस्तों आप यहां दियान से देखें, मेरे Realme 3 Pro के अंदर पिक्सल थेम्स को मैंने इंस्टॉल किया है, और इंस्टॉल करने के बाद मेरे फॉन का जो लोग है, वो completely change मुझे देखने को मिल रहा है, और जैसा कि आप यहां दियान से देखें, इसके जो टावर हैं, यानि कि नेटवर्क हैं, और यह सब आइकन यहां पर हमारे चेंज हो चुके हैं, और यहां हमारे फॉन के आइकन से, वो भी हमें completely change देखने को मिल रहा है, जो कि काफी जादा beautiful लग रहा है, और काफी जादा शानदार लग रहा है, और बहुत जादा यह simple भी है, खर जब दोस्तों, आप उस फाइल को डाउनलोड कर लो, तो डाउनलोड करने के बाद आपको करना कहा है, simply आपको अपने फॉन के जो stock file manager है, उसके अंदर आना है, खर चलिए हम यहां stock file manager के अंदर चलते हैं, और फाइल मेंजर के अंदर जैसी आप आते हैं, तो यहां आने के नाम से, अब यहां आपको गाने कहा है, इस file को औन जैसी दोस्तों आप इसको अंजिप करते हैं, नहीं गैसी दोस्तों है, तो यहां पासवर्ड में यहां पमुछे कbilir की, तो simply आपको यहां पासवर्ड में enter करना है, capital में WC, और जैसे ही दोस्तों आप यहां WC टाइप क करने के बाद यहां आपको start to decompress पे click करना है जैसी दोस्तों आप इसको click करते हैं तो click करने के बाद यहां से आपको एक बार फिर से start to decompress पे click करना है एंड जैसी आप इस पर click करते हैं तो click करने के बाद यहां आपकी जो file है को decompress हो जाएगी अब दोस्तों नेक्ट स्टेप में आपको करना क्या है एक फोल्डर आपके फॉन के अंदर बन जाएगा तो simply आपको करना क्या है उसे सर्च करना है चलिए खर हम उसको सर्च कर लेते हैं तो जैसा कि दोस्तों आप देखें यहां aosp.theme के नाम से मुझे फोल और जैसी दोस्तों आप ट्राइनाओ पर क्लिक करते हैं तो यहां आपका जो थेमस है यह आपके फॉन के अंदर apply होना start हो जाएगा अब यह आपको थोड़ा सा wait करना है और दोस्तों यहां आप ध्यान से देखें जब हमारे फॉन के अंदर यह थेमस apply हो जाता है तो apply होने यहां आपको buy now का option देखने को मिल जाएगा खर यहां दोस्तों इसका भी हमेरे पास एक solution है इसके लिए आपको simply करना क्या है यानि कि अगर आप buy now की problem को solve करना चाहते है तो इसके लिए simply आपको करना क्या होगा यहां आपको theme store को search करना है अपने phone के अंदर यहां आप menu में यहां आपको storage का जो option है इसको select करना है और उसके बाद दोस्तों यहां आपको clear data को click करना है और जैसी दोस्तों आप clear data को click करते हैं तो यहां आपके जो theme store का data है वो clear हो जाएगा यहां आपको tension लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है क्योंकि यहां आपने अगर कोई भी themes download किये हैं already पहले से तो वो आपके themes यहां से delayed नहीं होंगे इतना step करने के बाद खर दोस्तों अब बात कर लेते हैं next step की तो next step में आपको back आना है और back आने के बाद यहां आपको data uses status के नाम से एक option देखने को मिलेगा अभी आपको करना क्या है simply इसको select करना है और select करने के ब और चैसी दोस्तों आप अपने phone को एक वार restart कर लेते हैं तो restart करने के बाद आपके phone के अंदर यह जो themes है यह successfully apply हो जाएगा यानि कि यह properly work करना start कर देगा यानि कि आपके phone का जो लोग है वो completely change हो जाएगा अब दोस्तों इस तरह से आची इस video में मैंने आपको बताया कि कि अपने phone के अंदर pixel themes को install कर सकते हैं यानि कि अगर आपके पास realme का कोई भी themes है जो की color voice 6 पर run कर रहा है तो आप उसके अंदर pixel themes को किस तरह से install कर सकते हैं तो दोस्तों अब मुझे आप comment करके बताये कि आपको यह video कैसा लगा और आपको यह themes कैसा लगा क्या आप इस तरह क theme से video और भी देखना चाते हैं या realme के अंदर आप कुछ और नया देखना चाते हैं तो आप मुझे comment करके boost सकते हैं और मैं उस topic में video बनाने की कोशिश करूंगा तो फिलाल दोस्तों इस video में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको यह video पसंद आया होगा सब्सक्राइब